नमस्कार दोस्तों दोस्तों बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि सर हमारी स्किन फटने लग गई है यहाँ से चेहरे से, हाथ हाथ के यहाँ से और मतलब Dryness आ गई है शरीर के अंदर। तो क्या ये Afresh एनर्जी ड्रिंक जो कि ये होती है, Afresh एनर्जी ड्रिंक लेने से हो गई है हमारी, या फिर फार्मूला वन शेक, प्रोटीन और ये चीज़ें लेने से हो गई है? तो दोस्तों आज के वीडियो में मैं सारा बताऊंगा कि जैसे कि अभी Winters आ गए हैं तो बहुत सारे लोगों की ये दिक्कतें आ रही है, उनके कॉल मैसेजेस आ रहे हैं कि सर हम Afresh को कम करें या क्या करें कि इससे ये प्रॉब्लम आ रही है या फिर कोई अदर आ रही है, या फिर दोस्तों मैं इसमें सारा इस वीडियो में बताऊंगा कि इसको आप कैसे ठीक कर सकते हैं, सारा मैं बताऊंगा। तो वीडियो शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा और वीडियो हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक कर दें और Comment में हेल्पफुल जरूर लिखिएगा और चैनल को Subscribe करके बेल आइकन दबा दें। दोस्तों नंबर वन कि Dryness क्यों आई है। अब जैसे कि पहले समर में जो गर्मियों के टाइम था उस टाइम वो Dryness नहीं आती थी, अभी विंटर आती है वो Dryness आने लग गई है। तो दोस्तों Afresh एनर्जी ड्रिंक यदि आप बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में लेते हैं, बहुत ज़्यादा, कुछ लोग चार चार बार ले रहे हैं, पाँच बार ले रहे हैं, तो क्या होता है कि जैसे कि Winters में वैसे ही Dryness आती है और फिर आप Afresh भी ज़्यादा क्वांटिटी में लेते हैं तो वो Dryness बढ़ सकती है। लेकिन दोस्तों इसका ये मतलब नहीं है कि वो आपके Afresh एनर्जी ड्रिंक से आई है, वो Afresh एनर्जी ड्रिंक से नहीं आई है, वो Winters में जैसे बहुत सारे लोगों की स्किन फट जाती है तो वो Winters के कारण हुई है। तो उसमें कुछ चीज़ों का आप ध्यान रखें, जैसे कि दोस्तों आप मॉइस्चराइज़र ज़रूर लगाएं स्किन पर जिससे कि आपकी Dryness नहीं आ सके। और दोस्तों आप हीट वाली चीज़ें ज़्यादा ना खाएं, जैसे जो शरीर में गर्मी करती है तो उससे भी Dryness आ जाती है। और साथ ही हम जो पानी गर्म पानी से नहाते हैं तो उससे भी मतलब Dryness आ जाती है, तो वो भी आप थोड़ा प्रॉपर बहुत ज़्यादा गर्म पानी से न करके थोड़ा मिक्स कर कर आप उसको उसका यूज़ करें तो Dryness नहीं आएगी। अब जैसे फार्मूला वन शेक, प्रोटीन, इससे भी Dryness आती है क्या? तो दोस्तों मैं बता दूं फार्मूला वन शेक और प्रोटीन इससे Dryness नहीं आती है, इसका कोई भी इससे रोल नहीं है दोस्तों। Afresh से इसलिए हो सक होता है क्योंकि दोस्तों थोड़ा सा क्या है स्ट्रॉन्ग होता है और जैसे कि हम लेते हैं गर्म पानी के साथ तो थोड़ा सा मतलब Dryness आ सकती है यदि आप बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में लेते हैं तो। लेकिन सिर्फ Afresh के कारण नहीं आती दोस्तों, यदि आपके वैसे Dryness आ रही है और आप बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में Afresh ले रहे हैं तो Dryness बढ़ सकती है। बाकी इससे Afresh का भी ऐसा कोई वो नहीं है कि सिर्फ Afresh से ही आ रही है। तो Dryness जब आ जाए दोस्तों स्किन पर और ये मतलब हाथ फटने लग जाए और स्किन, तो आपको क्या क्या चीज़ें आप घरेलू यूज़ कर सकते हैं वो मैं बताता हूँ। इसमें नंबर वन है दोस्तों, वो है मलाई। जैसे कि दूध की जो मलाई होती है वो आप लगाएं दिन में दो बार तो आपके Dryness दूर होगी। सेकंड है आप जो कोकोनट हेयर ऑयल आता है, जैसे कि ये कोकोनट ऑयल आता है जो, और इसको दोस्तों आप जैसे स्किन पे लगाएं, हाथ पे, गाल पे आप लगा सकते हैं दोस्तों, तो इससे भी Dryness दूर होती है।
थर्ड है एलोवेरा जेल। दोस्तों एलोवेरा जेल भी आप यूज़ करते हैं तो उससे भी Dryness दूर होती है। फोर्थ है जैसे ग्लिसरीन रोज़ वाटर मिलाकर आप अपने चेहरे पर और जहाँ स्किन फटी हुई है वहाँ पर लगाएँ तो भी Dryness दूर होती है। तो इन चीज़ों से आप Dryness दूर कर सकते हैं। साथ ही ध्यान रखें कि गर्म पानी से ज़्यादा ना नहाएं। जैसे कि बहुत सारे लोग बहुत ज़्यादा गर्म गर्म पानी से नहाते हैं तो उसको मिक्स कर करना है। और जिन लोगों के बालों में Dryness आ जाती है तो वो ध्यान रखें कि जैसे Winters आए तो बालों को गर्म पानी से ना धो के दोस्तों मीडियम करके या फिर नॉर्मल वाटर से आप धोएं तो इससे Dryness नहीं आएगी। तो इस चीज़ का ध्यान रखें और मॉइस्चराइज़र ज़रूर यूज़ करें आपकी स्किन पे। यदि आप ऐसा करते हैं तो दोस्तों आपके Dryness नहीं आएगी। और Dryness आ गई है तो थोड़ा थोड़ा आप रेगुलर मॉइस्चराइज़र लगाएं दोस्तों, या फिर आपके जो लोशन आते हैं वो रेगुलर बेसिस पे तीन से चार बार यूज़ करें डेली, तो वो धीरे धीरे ठीक हो जाएगी। और जैसे ज़्यादा डस्ट डस्ट और धूल मिट्टी में हम रहते हैं या फिर हम कोई वर्क करते हैं धूल मिट्टी का, तो उस टाइम भी Dryness ज़्यादा आ जाती है, तो उस पर भी आप मॉइस्चराइज़र और ये चीज़ें यूज़ करें। और बाहर निकले तो सनस्क्रीन यूज़ करें चेहरे पर, तो आपकी स्किन फटेगी नहीं और दोस्तों आपकी मतलब कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो दोस्तों यदि वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक कर दें, यदि कुछ भी पूछना हो तो Comment कर दीजिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।